हेलो एवरीबॉडी सो अब हम देखेंगे 3.3 के बारे में। अब 3.3 का सबसे पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। भाई इंट्रोडक्शन क्या है? इंट्रोडक्शन में क्या है? बेसिक पूछ मतलब किस तरीके के सवाल पूछता है ना? तो मैं आपको बता दूँ 3.3 के अंदर कुछ भी नहीं है। देखो 3.1 के अंदर क्या देखा था हमने? 3.1 के अंदर हमसे पूछा था यहाँ पे कि एक स्टेटमेंट है, उससे एक इक्वेशन बना दो, बस। और 3.2 के अंदर आपसे बोल दिया था कि स्टेटमेंट से इक्वेशन बना दो और इक्वेशन से ग्राफ बना दो, ग्राफ से आंसर निकालना था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको ना तो ग्राफ बनाना है, तो क्या करना है, ग्राफ नहीं बना के हमें एक मेथड यूज करना है, उस मेथड का नाम होगा सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है। हम चीज़ों को सब्स्टिट्यूट करके x एंड y की वैल्यू निकाल देंगे। अब ये x y क्या होते हैं, जो हम लेट करते हैं ना कि फला चीज़ x है, ये चीज़ y है, तो उसको हम लेट करके इक्वेशन में हम सब्स्टिट्यूशन मेथड से निकाल देंगे। हमें ना तो ग्राफ बनाने की ज़रूरत है इस मेथड से, बिना ग्राफ के हम सीधी x और y की वैल्यू इजीली यहाँ पे फाइंड आउट कर लेंगे। अब इंपॉर्टेंट पार्ट आता है यहाँ पे कि वो x और y लेट कैसे करना है भाई, x और y को क्या लेट करेंगे और उसके बाद में सब्स्टिट्यूशन मेथड कैसे लगाना है। तो चलो एक क्वेश्चन के उससे देखते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए देखेंगे। This is the first question. यहाँ पे बोला है कि इक्वेशन है आपकी x plus y is equal to fourteen, x minus y is equal to four. Use the substitution method और इसको फाइंड आउट करो भाई। सब्स्टिट्यूशन मेथड का यूज करके इसको x और y को फाइंड आउट करो यहाँ पे। It's very easy, very easy. कैसे करना है देखो, ध्यान से सुनना। यहाँ पे दो इक्वेशन है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, या तो इक्वेशन वन उठाओ या इक्वेशन टू उठाओ, आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पे इक्वेशन वन उठा रहा हूँ। स्टेप वन देखो, स्टेप बाय स्टेप याद रखो। स्टेप वन में क्या करना है, आपको एक इक्वेशन उठानी है। मैंने यहाँ पे इक्वेशन वन उठा ली। जैसे मैंने इक्वेशन वन उठाई तो यहाँ पे लिखा मैंने x plus y is equal to fourteen, ठीक है। चाहो तो x को यहाँ रखो, चाहो तो y को यहाँ कर रखो, बाकी x को शिफ्ट करो। मैंने x को यहाँ रखा और y को शिफ्ट किया तो 14 माइनस वाई, ये एक्चुअली किसकी वैल्यू है, 14 माइनस वाई, y की फॉर्म में x की वैल्यू है ये 14 माइनस वाई, तो ये मेरे पास में आ गई है, यस आ गई है। अब क्या करना है, इस x की वैल्यू को, इस x की वैल्यू को या तो इक्वेशन वन में ये तो या फिर इक्वेशन टू में पुट करो। देखो इक्वेशन वन से तो मैंने निकाली है, तो मैं यहाँ पुट करूंगा, put x in equation two, this is the equation two ना, this is the equation one ना।
ऊपर वाला इक्वेशन वन है, नीचे वाला टू है। तो x की वैल्यू को इक्वेशन टू में पुट कर दो भैया, दूसरी इक्वेशन में पुट कर दो। तो सबसे पहले दूसरी इक्वेशन लिख लेता हूँ मैं, x minus y is equal to four. अब यहाँ पे x क्या है, ये आपका x है, इसको रिप्लेस करना है 14 माइनस वाई से। तो यहाँ पे लिखूँगा मैं 14 minus y bracket close minus का sign as it is, y as it is is equal to four. Clear हुई बात? अब इसको जैसे ही मैं ओपन करता हूँ तो ये इक्वेशन कुछ 14 minus y minus y is equal to four बन जाती है। अब यहाँ पे पूरी की पूरी इक्वेशन किसमें बन गई है, पूरी इक्वेशन ये आपकी y में बन गई है, y की फॉर्म में। अब इसमें से मैं y की फॉर्म में बनने की वजह से y की वैल्यू सॉल्व करके निकाल सकता हूँ, ऑफ कोर्स निकाल सकते हैं। तो इसको और आगे फर्दर हम लिखते हैं 14 minus two y is equal to four, yes लिख सकते हैं। अब क्या करना है, अब कुछ नहीं करना है, बस y की वैल्यू निकाल देनी है। ये तो बहुत छोटा सा काम है। 14 को शिफ्ट कर दो इधर और माइनस टू वाई को यहीं रखो। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा 40, दोबारा से मैं पीछे वाली वैल्यू लिख लेता हूँ, 14 minus two y is equal to four. 14 को शिफ्ट कर देता हूँ मैं यहाँ पे आर एच एस में, तो यहाँ लिखा जाएगा minus two y is equal to four minus fourteen and यहाँ पे अगर आप सॉल्व करोगे तो minus two y will be as it is and four minus fourteen it will become minus ten, minus से माइनस कैंसिल हुआ और y is equal to ten divided by two which is equal to five. तो यहाँ पे y की वैल्यू क्या आ गई, 5 आ गई। तो देखो y की वैल्यू आपके पास में कांस्टेंट में आ गई, मतलब ये आपके एग्जैक्ट y की वैल्यू होगी, क्योंकि ये x की फॉर्म में तो नहीं है। जैसे पहले y की जो x की वैल्यू आई थी वो किसकी फॉर्म में आई थी, वो वैल्यू आई थी आपकी y की फॉर्म में, लेकिन यहाँ पे जो y की वैल्यू आई है वो कांस्टेंट फॉर्म में आई है। अब हमको क्या करना है, इस y की वैल्यू को चाहो तो इक्वेशन वन में चाहो तो इक्वेशन टू में आप पुट कर दो और आपकी x की वैल्यू आ जाएगी। मैं इक्वेशन वन में पुट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे put y, value of y, y लिख सकते हो in equation one, in equation one, one में पुट कर रहा हूं मैं। X plus y is equal to fourteen है ना, तो यहाँ पे x plus y is equal to fourteen को एज इट इज रखना है, y की जगह मुझे यहाँ पे 5 रखना है, तो x प्लस में 5 इज इक्वल टू 14 और x की वैल्यू क्या आएगी 14 माइनस फाइव। अब 14 में से अगर 5 माइनस करूंगा तो कितना आएगा, ऑफकोर्स 9 आएगा, तो x is equal to 9। तो देखो x की वैल्यू आ गई 9 और y की वैल्यू आ गई 5। तो दीज आर द आंसर्स. समझ में आ गया कि ये आपके आंसर होंगे। तो सब्स्टिट्यूशन मेथड समझ आया। स्टेप 1 दोबारा से मैं एक बार फटाफट फटाफट बता देता हूँ। कोई किसी भी इक्वेशन को उठा के रखो, चाहो तो इक्वेशन 1 को चाहो तो 2 को, वहां से चाहो तो x की वैल्यू निकालो चाहो तो y की वैल्यू, जो कि x की वैल्यू जो होगी वो y की फॉर्म में होगी और y की वैल्यू जो होगी वो x की फॉर्म में होगी। उसके बाद में उस वैल्यू को मान लो आपने दूसरी इक्वेशन से निकाले तो पहली इक्वेशन में पुट करना है, पहली इक्वेशन से निकाले तो दूसरी इक्वेशन में उस वैल्यू को पुट कर देना है। यहाँ पे मैंने ये पुट कर दिया x की जगह और फिर आपके पास में यहाँ पे y की वैल्यू आ जाएगी। जैसे ही y की वैल्यू आएगी उस y की या फिर x की वैल्यू को जस्ट आपको वैल्यू को पुट करना है किसी भी के एक इक्वेशन में, पहली में चाहो तो दूसरी में, और आपके पास में रिमेनिंग दूसरे वेरिएबल की वैल्यू भी आ जाएगी। तो this is called the substitution method और this is the easiest method. मतलब थोड़ा सा लंबा होता है लेकिन ईजी होता है ये मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे फ्रैक्शन देख के डर जाते हैं, फ्रैक्शन देख के बिल्कुल नहीं डरना है भाई। क्यों नहीं डरना है फ्रैक्शन देख के? कुछ नहीं होता फ्रैक्शन से। देखो क्या है, यहाँ पे आपको पहली इक्वेशन दी हुई, ये इसको मैं पहली इक्वेशन बोलता हूँ, इक्वेशन टू आपकी ये है। तो यहाँ पे दो इक्वेशंस हैं, इन दोनों इक्वेशंस को ही हमें लेके सॉल्व करना है पूरा मामला। तो पहले मैं पहले इक्वेशन लिख दूँ s minus t is equal to three. चाहूँ तो यहाँ से मैं s की वैल्यू निकाल लूँ, चाहूँ तो मैं यहाँ पे t की वैल्यू, तो मैं यहाँ पे s की वैल्यू निकालता हूँ जो कि आती है थ्री प्लस में t। तो ये आपकी s की वैल्यू आ गई। जैसे x और y होता है वैसे यहाँ पे आपकी s और t दिया हुआ है, है ना। इसको देख के डरना नहीं है बिल्कुल भी। अब हमें क्या करना है, इस s की वैल्यू को इक्वेशन टू में पुट करना है, लेकिन इक्वेशन टू को थोड़ा सा मैं सॉल्व कर लेता हूँ। कैसे, देखो इक्वेशन टू यहाँ पे लिख देता हूँ putting s in equation two, दूसरी इक्वेशन में पुट कर दो भैया, लेकिन दूसरी इक्वेशन को थोड़ा सा मैं सॉल्व कर लेता हूँ। S by three plus t by two is equal to six. तो यहाँ पे क्या मैं थ्री और टू को एलसीएम ले लूँ तो कितना आएगा, यहाँ पे आएगा आपका थ्री और टू सिक्स आएगा। यहाँ पे बचेगा आपका टू एस प्लस में three t is equal to six, और सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो it will become thirty six. तो यहाँ पे आ जाएगा टू एस प्लस में three t is equal to thirty six. Clear हुई बात? ये आपकी एक थोड़ी सी फॉर्मल फॉर्म में आ गई, मतलब इजी फॉर्म में आ गई इक्वेशन। अब आपको s की वैल्यू पुट करनी है। What is the value of s here? Three plus में t is value of s here. यहाँ पे इस s की वैल्यू को पुट कर दो। अब यहाँ पे मैं पुट करने जा रहा हूँ, this is the second real equation जो मैंने सॉल्व करके निकाली। इस s की जगह आपको पुट करना है क्या, थ्री प्लस टी। तो यहाँ पुट करेंगे टू थ्री प्लस टी, उसके बाद क्या था भाई, उसके बाद था प्लस थ्री टी, तो plus three t is equal to how much, thirty six. अब इसको थोड़ा सा कैलकुलेट करेंगे, थ्री टू जो सिक्स प्लस में टू टी प्लस में three t is equal to thirty six. यहाँ पे आएगा सिक्स प्लस में five t is equal to thirty six. Clear हुई बात? और यहाँ पे आपको फाइव टी को एज इट इज रखना है, थर्टी सिक्स में से सिक्स माइनस करना है जो कि आपका आएगा यहाँ पे थर्टी, और टी की वैल्यू आएगी थर्टी डिवाइडेड बाई फाइव, यहाँ पे आएगा सिक्स। तो टी की वैल्यू कितनी आई? सिक्स आई। कितनी आई? सिक्स आ गई। अब इस टी की वैल्यू को आप चाहो तो इक्वेशन वन में, चाहो तो टू में, तो मैं इक्वेशन वन में पुट कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये तो एक कांस्टेंट वैल्यू आई है। Putting t in equation one, t in equation one, equation one क्या है? S minus T, S minus T is equal to three. तो यहाँ पे आपको s as it is रखना है, minus six is equal to three रखना है। यहाँ पे आ जाएगा s is equal to three plus में सिक्स, तो यहाँ पे s की वैल्यू आएगी नाइन। तो देखिए s की आ गई वैल्यू नाइन और t की वैल्यू आ गई सिक्स। कितनी आ गई? टी सिक्स और s nine. तो ये आपके दोनों आंसर्स होंगे। I hope you got the point how we can calculate the value. सीधा सा मतलब है कि किसी एक की वैल्यू निकाल के दूसरे में पुट कर देना है, फिर दूसरे की वैल्यू निकाल के पहले में पुट कर देना है, आपको दोनों के दोनों वेरिएबल्स की वैल्यू निकल के आ जाएँगी। इसको आपको खुद करना है। This is the third question. Pause the video right now और नीचे आपको थर्ड लिख के आंसर लिखना है कि क्या आएगा। लेट्स मूव फर्दर, आगे चलते हैं चौथे क्वेश्चन में। ये पॉइंट देख के डरना नहीं है, है ना, क्योंकि सारे के सारे ऐसे इस तरीके से फ्रैक्शन को देख के ना डर जाते हैं, यार पता नहीं क्या पूछ लिया। बिल्कुल नहीं डरना है, बस मैं आपको इसको इजी करना सिखाता हूँ कि इसको किस तरीके से हम सिंप्लीफाई करेंगे। देखो बहुत इजी है। इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं, फिर इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहले पहली इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है zero point two x plus में zero point three y is equal to one point three. Point को उठाएँगे नीचे टेन आएगा, यहाँ पे पॉइंट को उठाएँगे नीचे टेन आएगा, यहाँ पे पॉइंट को उठाएँगे नीचे टेन आएगा। क्लियर हुई बात? और इन दोनों टेन को क्या करना है, यहाँ पे एलसीएम ले लेना है। ले लो एलसीएम, ये पॉइंट हट चुके हैं, इजी हो जाएगा इससे इक्वेशन एक बहुत इजी तुम्हारे सामने आ जाएगी, फिर तुम इजीली कर पाओगे। यहाँ पे आपने जैसे पॉइंट को उठाया, यहाँ पे आपने लिख देना है two x plus three y is equal to यहाँ पे थर्टीन अपॉन में टेन, और टेन टेन दोनों तरफ डिवाइड में, या तो ये इधर इसको मल्टीप्लाई में ले जाओ या फिर यहीं काट दो। तो ये एक सिंपलेस्ट इक्वेशन आपके सामने आती है, two x plus three y is equal to thirteen. तो ये आपकी एक इक्वेशन होगी, पहली इक्वेशन। अब तो आप कर लोगे, अब तो पॉइंट भी हटा दिए। दूसरे के भी पॉइंट आप ऐसे ही हटा सकते हो। कैसे? देखो 0.4 का पॉइंट हटाता हूँ, यहाँ पे तो नीचे 10 आता है, प्लस में 0.5 वाई का जब मैं पॉइंट हटाता हूँ यहाँ पे 10 आता है। अगर मैं 2.3 का पॉइंट हटाता हूँ तो यहाँ पे 10 आता है, और 10 और 10 को यहाँ पे मैं एलसीएम लेता हूँ 10, तो यहाँ आता है फोर एक्स प्लस में five y is equal to twenty three divided by ten और टेन और टेन से ये कट जाता है, लास्ट में जो आपकी इक्वेशन बनती है वो आती है कितनी? Four x plus five y is equal to twenty three. ये आपकी कौन सी इक्वेशन है बॉस? ये आपकी सेकंड इक्वेशन है। पहली इक्वेशन क्या थी? ये। दूसरी इक्वेशन ये। वेरी इजी यहाँ पे इन दोनों इक्वेशन का यूज़ करने करके आपको आगे इसको सॉल्व करना है। You can easily solve this. अब हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका अंडर रूट में, इसको देख के भी डर जाते हो। कुछ नहीं है, बहुत ईजी है। अंडर रूट में है तो इसका मतलब ये नहीं है कि किस चीज़ का यूज़ करना है, सब्सटीट्यूशन का यूज़ करना है। कैसे करना है फटाफट बता देता हूँ। देखो from equation one, this is equation one, this is equation two. तो यहाँ पे पहले इक्वेशन वन से करते हैं सॉल्व। फ्रॉम इक्वेशन वन, देखिए इक्वेशन वन से x की या y की, दोनों में से किसी एक की वैल्यू निकालो। तो यहाँ पे मैं x की वैल्यू निकालता हूँ तो यहाँ पे आएगा आपका minus root three y divided by root two. चाहो तो इसको आप अभी रैशनलाइज कर सकते हो, चाहो तो मत करो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नहीं करता हूँ और x की वैल्यू को पुट कर देता हूँ इक्वेशन टू में। तो यहाँ पे लिख सकते हो putting x in equation two, in equation two, दूसरी इक्वेशन में पुट करो भाई। यहाँ पे आएगा root three as it is, और इस x की जगह, जब रूट थ्री एक्स है ना, इस x की जगह आपको पुट करना है minus root three y divided by root two bracket close minus root eight y is equal to zero. पूरी इक्वेशन y की फॉर्म में बनेगी। रूट थ्री रूट थ्री क्या आ जाएगा यहाँ पे, minus three y upon root two, root eight as it is, y as it is equal to zero, upon में कुछ नहीं वन आएगा। अब इसको आप चाहो तो एलसीएम ले लो रूट टू को, चाहो तो एज इट इज छोड़ दो। यहाँ पे मैं रूट टू का एलसीएम ले रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने रूट टू ले लिया एलसीएम, और रूट टू से रूट टू को क्या करें डिवाइड किया तो यहाँ पे आएगा आपका माइनस थ्री वाई, और यहाँ पे नीचे क्या था रूट टू और ऊपर था आपका रूट एट, तो रूट एट से रूट टू तो रूट सिक्सटीन होगा ना, तो यहाँ पे माइनस रूट सिक्सटीन लिखेंगे और वो भी किसमें लिखेंगे वाई में, which is equal to zero. Root two को हमने मल्टीप्लाई कर देना है जीरो से, तो पूरी ये रूट टू मल्टीप्लाई जीरो से होगा तो खत्म हो जाएगा। यहाँ पे आने वाला क्या है आपका three y minus three y minus root sixteen y is equal to zero. Clear हुई बात? अब आपको मैं बता दूँ एक इंपॉर्टेंट चीज कि जब हम दो, एक रूट और एक नॉर्मल कांस्टेंट विदाउट रूट को हम ऐड करते हैं तो ऐड नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे कॉमन जरूर आ रहा है इसी, इसमें से और इसमें से क्या कॉमन आ रहा है वाई, तो वाई को एज इट इज लिखा, यहाँ पे आया आपका क्या, यहाँ पे आया minus three minus root sixteen, क्लियर हुई बात? Is equal to zero. अब आप इसको शिफ्ट करोगे तो इधर जाएगा तो y की वैल्यू क्या आएगी पता है? Zero divided by minus three minus sixteen, और जब ज़ीरो डिवाइड में कुछ भी होता है तो वो ज़ीरो बन जाता है, तो y की वैल्यू आई ज़ीरो। क्लियर हो गई बात? Y की वैल्यू है ज़ीरो। अब आप मुझे बताओगे कि x की वैल्यू क्या आएगी, है ना? पॉज द वीडियो, सॉल्व करो। This is also the same question, इसमें आपको डिनोमिनेटर सॉल्व करना है एलसीएम लेके, और उसके बाद में ये सिंपलेस्ट, मैं इसको सिंपल इक्वेशन में कन्वर्ट कर देता हूँ। देखो यहाँ पे कुछ नहीं करना, सिक्स आपको एलसीएम लेना है और यहाँ पे आएगा आपका ऊपर थ्री, थ्री थ्री जा नाइन एक्स माइनस में ten y is equal to minus two. Clear हुई? और सिक्स जब माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा तो it will become nine x minus ten y is equal to minus twelve. ये आपकी एक इक्वेशन निकल के आती है बढ़िया सी। सिमिलरली सेकंड इक्वेशन को आप देखोगे, यहाँ पे इस सेकंड इक्वेशन को देखोगे, यहाँ पे भी आपको एलसीएम क्या लिखना है, सिक्स एलसीएम लेना है बॉस। यहाँ पे आएगा आपका two x plus three y is equal to thirteen divided by six, और सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा, two x plus three y is equal to thirteen will be your second equation. तो फर्स्ट सॉल्व होके इक्वेशन आई ये और सेकंड सॉल्व होके इक्वेशन आई ये। तो there are two equations which we have to find out, okay, from the last equations. अब हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हुआ खत्म, इसके सारे पार्ट आप इजीली कर लोगे। Now we will see the second part. अब देखेंगे सेकंड क्वेश्चन में क्या करना है। आपसे बोला है सॉल्व करो, एक ये इक्वेशन दे दी, एक ये इक्वेशन दे दी, और बोला है hence find the value of m, m की वैल्यू निकालो for the which y is equal to m x plus three. मतलब क्या है इसका पता है आपको, यहाँ पे y की वैल्यू खुद से पुट करनी है, x की वैल्यू खुद से पुट करनी है और इस m की वैल्यू निकालनी है। इस इक्वेशन में x और y पुट करना है, लेकिन x और y निकालना कहाँ से है, इन दोनों इक्वेशन से, इससे और इस इक्वेशन से, इन दोनों इक्वेशन से आपको x और y फाइंड आउट करना है। तो चलो करते हैं, पहले इन दोनों इक्वेशन से x और y निकालते हैं। तो पहली इक्वेशन लिखते हैं जो कि है आपकी two x plus three y which is equal to eleven. Clear हुई बात? This is the equation one and two x minus four y is equal to minus twenty four. This is equation two. पहले हम इक्वेशन वन से इसको पूरा सॉल्व करेंगे, या तो x या y निकालेंगे, फिर उसको टू में पुट करेंगे। इसी तरीके से जैसे सब्स्टिट्यूशन में करते आए हैं वैसे हम x और y की निकालेंगे। चलो आप पॉज करो, इसको मैं करके बताऊंगा, लेकिन पॉज करो, खुद से ट्राई करने की कोशिश करो, एक बार खुद से ट्राई करो।
तो हम इक्वेशन वन लेते हैं सबसे पहले। फ्रॉम इक्वेशन वन यहाँ लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन अब देखो इक्वेशन वन से क्या करना है आपको? कुछ नहीं करना। या तो x की या y की वैल्यू आपको क्या कर देनी है? आ, निकाल लेनी है। तो यहाँ पे मैं x की वैल्यू निकाल रहा हूँ जो कि आएगी x is equal to eleven minus three y divided by two ठीक है? अब यहाँ पे इस x की वैल्यू को इक्वेशन टू में पुट करना है। इस x की वैल्यू को इक्वेशन टू में पुट करना है। तो यहाँ पे लिखना है put x in equation two in equation in equation two equation two में पुट कर देना है। तो यहाँ पे क्या है equation two two x minus four y is equal to minus twenty four तो यहाँ पे हम लिखेंगे two x minus four y is equal to minus twenty four x की वैल्यू क्या है? यहाँ पे टू एज इट इज रखना है और x की जगह लिखना है eleven minus three y upon में two minus four y is equal to minus twenty four. अब ये टू जो होगा वो टू से कैंसिल आउट हो जाएगा। बचेगा क्या आपके पास में? Eleven minus three y minus four y. तो यहाँ लिखेंगे हम eleven minus three y minus four y is equal to minus twenty four. You know minus twenty four क्यों आया? क्योंकि इक्वेशन में माइनस ट्वेंटी फोर था। Minus twenty four. Now three and four it will become seven. तो eleven minus seven y is equal to minus twenty four. Eleven जो होगा वो शिफ्ट होगा और minus seven y as it is यहाँ पे होगा। तो minus twenty four and minus eleven it will become how much? Twenty four में टेन ऐड हुआ तो thirty four, thirty five. It will become minus seven y is equal to minus thirty five और माइनस से minus cancel, y it will, y is equal to thirty five divided by seven. तो कितना आता है? सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। तो यहाँ पे आएगा आपका y की वैल्यू कितनी? फाइव। गॉट इट? Y की वैल्यू आ गई। इस y की वैल्यू को चाहो तो इक्वेशन वन में, चाहो तो इक्वेशन टू में, जिस मर्जी में पुट कर दो। मैं इक्वेशन वन में पुट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं इक्वेशन वन में पुट करूँगा मेरे पास में आंसर आ जाएगा यहाँ पे x की वैल्यू। फॉर x की वैल्यू मैंने इक्वेशन वन में पुट कर देना है, y को सेवन व फाइव सॉरी। तो putting y in equation, which equation? In equation 1.
इक्वेशन वन में पुट करते हो। तो y की वैल्यू है कितनी? फाइव है। तो इक्वेशन वन को लिखना है two x plus three y is equal to eleven two x plus three y is equal to eleven और यहाँ पे टू एक्स को एज इट इज़ प्लस में थ्री एज इट इज़ और y की जगह five which is equal to eleven और टू एक्स प्लस में fifteen is equal to eleven और two x is equal to eleven minus fifteen और x is two x is equal to देखो इलेवन माइनस फिफ्टीन करोगे it will become minus four और x की वैल्यू आएगी minus four divided by two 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 जा four it will become minus two तो x की वैल्यू कितनी आई? माइनस टू तो x की वैल्यू आपके पास में आ गई, y की वैल्यू आपके पास में आ गई तो यही आपके आंसर नहीं होंगे। ये आपके x और y की वैल्यू होगी जो कि आपको y is equal to m x plus three में पुट करना है। Y is equal to m x plus three. What is x here? X की वैल्यू क्या है? Minus two. And what is y here? Y की वैल्यू क्या है? फाइव। क्लियर हुई बात? यहाँ पे आपको y की जगह फाइव पुट करना है, m को एज इट इज रखना है और x को माइनस टू पुट करना है और प्लस का थ्री पुट करना है। यहाँ पे आएगा five is equal to minus two m plus three और आपको m की वैल्यू निकालनी है, दैट्स इट. ठीक है, x और y तो आपने निकाल दिया। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको शिफ्ट करना है। Five minus three is equal to minus two m, it will become five में से थ्री गया तो it will become two is equal to minus two m, multiply में डिवाइड में जाएगा तो two divided by minus two is equal to m, cancel out होगा, it will become m is equal to minus one. तो this is your answer. M की वैल्यू आपके सामने है, x की वैल्यू आपने निकाल ली थी, y की वैल्यू निकाल ली थी, तो this is your answer. This is the third question जो कि आपका क्या होगा, एक सिचुएशन uh, बेस्ड होगा, मतलब स्टेटमेंट होगा जिससे आपको क्वेश्चन इक्वेशन पे पहुंचना है, इक्वेशन से फिर सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा के आपको x और y की वैल्यू निकालनी है। देखो क्या बोला है, पहले क्वेश्चन में बोला है इसके the difference between two numbers is 26, one number is the three time the other, find them. आपको वो दो नंबर निकालने हैं। क्या बोला है, दो नंबर निकालने हैं। ध्यान से सुनो, जो चीज नहीं दी होती उसको हम क्या करते हैं, लेट करते हैं। लेट सॉल्व दिस. सबसे पहले लेट कर लेते हैं। सबसे पहले लेट में लिखेंगे let the number is the first number and the second number, इस तरीके से दो नंबर है ना। Let first number, first number is x मान लेते हैं and second number is y मान लेते हैं। आपसे बोला क्या है the difference between two number is 26 आप चाहो तो x minus y is equal to twenty six मानो, आप चाहो तो y minus x is equal to twenty six। तो मैं यहाँ पे x minus y is equal to twenty six मान रहा हूँ। क्लियर हुई बात? One number is three time, one number is three times the other. एक नंबर तीन गुना ज्यादा बड़ा है। अब ये x को मैंने y से माइनस किया है तो x बड़ा मान लेता हूं यहाँ पे, समझ रहे हो ना मेरी बात? X से मैंने माइनस किया तो x को बड़ा मान लेता हूं। तो x is equal to y लिख सकता हूं क्या? नहीं लिख सकता। लेकिन उन्होंने बोला है कि एक नंबर जो है, one number is three times, तीन गुना बड़ा है दूसरे से, तो ये ऑलरेडी बड़ा मान लेता हूं, तो मैं थ्री के आगे थ्री, वाई, थ्री को y के आगे मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो x is equal to three y लिखना पड़ेगा। तो this is the second equation और this is the first equation. यहाँ पे दोनों इक्वेशन आएंगे, दिस इज पहली इक्वेशन, दिस इज दूसरी इक्वेशन। ठीक है, अब इन दोनों इक्वेशन से आपको x और y निकालना है, कुछ नहीं करना है भाई। ऑलरेडी यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन लगा हुआ है, दूसरी इक्वेशन ऐसी आई है जहाँ पे x की वैल्यू है थ्री वाई, इस थ्री वाई को आपको पुट कर देना है इक्वेशन वन में। तो यहाँ पे लिखेंगे पुटिंग किसकी वैल्यू, x की value, value of x, value of x in equation one, in equation one पहली इक्वेशन में पुट कर दो जो कि है थ्री वाई। तो यहाँ पे पहली इक्वेशन लिखनी है x minus y is equal to thirty six और x is equal to three y होता है, तो यहाँ पे आपको three y as it is रखना है, minus y as it is रखना है, is equal to thirty six as it is रखना है, और थ्री वाई में से y गया तो यहाँ आएगा two y which is equal to thirty six और y is equal to thirty six divided by two जो कि कितना आएगा टू वन जा टू और टू एट जा एटीन। इट विल, y की वैल्यू कितनी आएगी एटीन। समझ में आ गई बात, y की वैल्यू आई कितनी अठारह। ठीक है, इस 18 को आपको इक्वेशन वन में या इक्वेशन टू में आपकी मर्जी है, मैं यहाँ पे टू में पुट कर रहा हूँ, आप वन में पुट करो, आंसर सेम आता है हमेशा, आपकी मर्जी, आप जिस मर्जी में पुट करो। मैं इक्वेशन वन में पुट कर देता हूँ। ठीक है, आपके पास में यहाँ पे वैल्यू आ गई 18, तो put y in equation one, आपकी मर्जी, आप वन में पुट करो टू में पुट करो, x की वैल्यू निकल के आ जाएगी, don't worry. In equation one मैं वन में पुट कर रहा हूँ। ठीक है, वन में जैसे मैंने y की वैल्यू पुट करी, वन क्या था x minus y is equal to twenty six, x minus y is equal to twenty six, तो यहाँ पे x minus eighteen is equal to twenty six, तो यहाँ पे आएगा आपका x is equal to twenty six plus eighteen, तो ट्वेंटी सिक्स में आप एटीन ऐड करोगे तो कितना आएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स प्लस में eighteen it will become forty four, तो x is equal to forty four. यहाँ पे आपके पास में आता है x की वैल्यू ये और y की वैल्यू ये, मतलब वो नंबर जो आपसे पूछा है वो x था और एक y था, जिसका जिसका डिफरेंस कितना था? 26 था। वो नंबर थे आपके 44 और 18 ठीक है? तो क्लियर हुई बात? और 33 टाइम्स थे। I hope you got the point I hope you 100% got the point ठीक है? अब बात करते हैं सेकंड स्टेटमेंट से इक्वेशन तक पहुँचने की। The large the larger of two supplementary angles सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि सप्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं। ऐसे एंगल्स ऐसे एंगल्स जो आपके सम होने पे 180 हो जाते हो। समझ में आ गई बात? बोला है the larger of the larger of two supplementary angles exceed the smaller by 18 degree find them तो वही फाइंड करना एक को x मानना है, एक एक एंगल को। Let first angle is equal to x degree second angle is equal to y degree पहली पहली इक्वेशन तो आई गई कि दोनों सप्लीमेंट्री तो x प्लस वाई क्या होने वाला है? 180 होने वाला है। This is the first equation I hope you got the point this is the first equation दूसरी कंडीशन दी हुई है कि एक्सीड करता है द लार्जर एक बड़ा एंगल है जो कि छोटे एंगल से कितना बड़ा है? 18 डिग्री बड़ा है। मतलब यहाँ पे आ, किसी को भी आप छोटा किसी को भी बड़ा मान सकते हो। तो यहाँ पे x is equal to y plus eighteen लिख सकता हूँ या फिर x प्लस एटीन लिख सकता हूँ। बोलो चाहो तो x पे ऐड करो चाहो तो y पे ऐड करो ऐसा कुछ एकदम नेसेसरी नहीं है कि x पे ही करना है। तो मैं यहाँ पे 18 से ऐड कर देता हूँ। This is the second equation I hope you got the point this is the second equation कैसे आई सेकंड इक्वेशन अब आपको कुछ नहीं करना पॉज द वीडियो और सब्स्टिट्यूशन मेथड लगा के सॉल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखो इसका। जल्दी pause the video right now please next इसका इक्वेशन बनाना बहुत इजी है। बोला the coach of a cricketer team इसका तो इक्वेशन भी आपको ही बनाना है, ठीक है? बोला है कि सात बैट और छह बॉल खरीदता है, कितने रुपए का? थर्टी एट हंड्रेड का। लेटर बाद में she buys three bat and five ball rupees one seven five zero find the cost of each bat and the ball आपको इक्वेशन भी खुद बनानी है सॉल्व भी खुद करना है। इतना इजी क्वेश्चन है ये। एक बैट का कॉस्ट एक्स मानना, एक बॉल का कॉस्ट वाई मानना और उसके बाद इस सिचुएशन से पूरी की पूरी एक इक्वेशन डिज़ाइन करना then you will get the answer खुद से करना है पूरा क्वेश्चन ये। अब हम इसका, इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। बोला है द टैक्सी चार्ज देखो मुझे मुझे पूरा उम्मीद है कि सब्स्टिट्यूशन मेथड आपको आ गया होगा यार, ठीक है? तो अभी स्टेटमेंट में लेंगे थोड़े पेचीदा। तो उन पेचीदा स्टेटमेंट से इक्वेशन में पे पहुँचना ही ज़रूरी है। सब्स्टिट्यूशन मेथड तो आप इजीली देखते ही लगा दोगे, इतने सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए हमने।
बोला है the taxi charges in a city consist of a fix charge together with charge for the distance covered. समझ में आ गई? एक टैक्सी है भैया, वो फिक्स चार्ज भी लेती है और जितना डिस्टेंस चलती है उसके हिसाब से भी चार्ज लेती है additional. For a distance of 10 kilometre the charge paid rupees 105। समझ पा रहे हो ना? 10 किलोमीटर के वो 105 रुपये लेती है। And for a journey of 15 kilometre the charge paid rupees 155। What are the fix charges and the charge per kilometre? समझ में आ गई बात? How much does a, uh, does a person have to pay for travelling the distance of rupees, uh, for 25 kilometre? मतलब एक आदमी अगर 25 किलोमीटर चलेगा कितने पैसे देने पड़ेंगे भाई? तो इन्होंने पूछा है कि जो चीज़ पूछे उसको लेट करते हैं हम। बोला है कि what are the fix charge, fix charge क्या है एंड the charge पर किलोमीटर क्या है। देखो ध्यान से, ये है यहाँ पे एक स्टेशन जहाँ से आपको टैक्सीज मिलती हैं। इसको ए या टैक्सी स्टैंड बोल देता हूँ। यहाँ से आप किसी बी पॉइंट पे जाते हो, फिर सी पे जाते हो, फिर आप इस तरीके से डी स्टे, ये स्टैंड्स हैं ए बी सी डी, इस तरीके से स्टेशन है, बस स्टॉप्स हैं। यहाँ से आप टैक्सी लेते हो या ऑटो लेते हो, यहाँ पे आके बैठ जाते हो उस ऑटो में, और ऑटो वाले को बोलते हो चलो, ऑटो वाले बोलते हैं सुनो फिक्स चार्ज लूँगा पहले तो मैं, मतलब कितने भी रुपए, मान लो बोल दिए सौ रुपये fix charge X Y Z कुछ भी। उसके बाद में ये एक किलोमीटर चलने का पाँच रुपये हैं या दस रुपये हैं हर किलोमीटर के, हर किलोमीटर के फिर मैं एडिशनल चार्ज लूँगा। आपने बोला ठीक है भाई चल तो सही, फिर वो बी पे पहुंचा, फिर वो सी पे पहुंचा, फिर वो डी पे पहुंचा, आप चलाते रहे उसको, फिर आपने उतार दिया कि बस यहीं उतार दे मेरे को, यहीं रोक दे। फिर उसने बोला लाओ पैसे दो। आपसे वो फिक्स चार्ज भी लेगा जो फिक्स होता है, अ, टैक्सी वालों का, और पर, पर किलोमीटर का चार्ज जो उसने माना था पाँच रुपये, आठ रुपये, दस रुपये, वो भी लेगा। फिक्स चार्ज तो वहाँ तक पहुँचने का मतलब जाने की जो आप उन्होंने सर्विस प्रोवाइड की उसका होता है, पर किलोमीटर जाने का अलग पैसा होता है। अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं कि आपसे यही दोनों चीज़ें पूछी है, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं, लेट कर लेते हैं। क्या लेट करेंगे भाई? लेट पर किलोमीटर चार्ज या फिर बोल दो फिक्स चार्ज को एक्स मान लेते हैं। Fix charge, fix charge is equal to X rupees, clear हुई बात? और per kilometre charge is equal to Y rupees, समझ में आ गई? एक्स रुपए लेता है वो फिक्स चार्ज के रूप में, पर किलोमीटर के उसके पैसे होते हैं भाई फोर रुपीज। आगे बोला है अब क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं।
For a distance of 10 kilometre, समझ में आ गई, 10 kilometre, the charge you have to pay was 105, मतलब फिक्स चार्ज आप पहुँचे ना, फिक्स चार्ज तो आपको देना ही देना पड़ेगा, प्लस में पर किलोमीटर चार्ज आपको वाई रुपए, तो कितने किलोमीटर चले थे, 10, इंटू में करना है आपको वाई, टोटल चार्ज कितना देना पड़ा आपको 105। क्लियर हुई बात? इतना पैसा आप, ये इक्वेशन नंबर 1 आ गई भाई साहब। फिक्स किलोमीटर, फिक्स के चार्ज और 10 किलोमीटर का वाई रुपीज के हिसाब से चार्ज, टोटल कितना देना पड़ा 105। This is equation 1। I hope you got the point. Second equation में क्या बोला है, for a journey of 15 kilometre charge you have to pay 155, मतलब एक्स रुपीज तो देने ही देने पड़ेंगे, प्लस में 15 इंटू वाई रुपीज भी देने पड़ेंगे, और टोटल चार्ज देना पड़ेगा आपको फिक्स का और पर किलोमीटर का मिला के सेकंड कंडीशन में 155। तो ये आपका क्या आएगा, ये आपका आएगा यहाँ पे second equation. This is the second equation, you can say this is the second equation. First equation और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करके आपको क्या निकालना है, आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। ये आपका खुद का काम है, सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करना है। पॉज द वीडियो, नीचे आपको आंसर लिखना है, खुद से करना है। देखो अब तो आप सिर्फ क्वेश्चन तक पहुँचना, इक्वेशन तक पहुँचना आपके लिए जरूरी है। सब्स्टिट्यूशन मेथड तो मक्खन है भाई। लेट्स मूव फर्दर, आगे चलते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी, मैं इसको समझा देता हूँ, करना आपको खुद को है। क्या बोला है, a fraction becomes 9 by 11 if 2 is added both numerator as well as denominator. If 3 is added both numerator and denominator, it become 5 by 6. Find the fraction. पूरा क्वेश्चन फ्रैक्शन बेस्ड है, एक न्यूमरेटर है एक डिनोमिनेटर है। आपको न्यूमरेटर भी नहीं दे रखा और आपको डिनोमिनेटर भी नहीं दे रखा, आपसे पूछा है कि वो फ्रैक्शन ही फाइंड करो, मतलब न्यूमरेटर भी फाइंड करो और डिनोमिनेटर भी फाइंड करो। तो मैं यहाँ पे एक्स और वाई लेट कर लूं। Okay, let's solve this. Let करते हैं भाई, लेट न्यूमरेटर को मान लेता हूं मैं, क्या न्यूमरेटर को एक्स मान लेता हूं, numerator is equal to x and denominator को मैं मान लेता हूं यहाँ पे, डिनोमिनेटर को मान लेता हूं वाई, क्योंकि फ्रैक्शन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से तो मिलके बनता है ना, तो ये आपका फ्रैक्शन होगा जो निकालेंगे। पहली कंडीशन में बोला a fraction become nine by eleven if two is added both numerator, तो मतलब x प्लस टू कर दिया divided by y plus two कर दिया, तो ये आपका बन जाता है नाइन बाई इलेवन। कितना बन जाता है, nine by eleven. This is you can say equation 1।
समझ पा रहे हो? इसको आप मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, आपके पास में सिंपल सी इक्वेशन निकल के आ जाएगी। आगे बोला है three is added both numerator and denominator, it become five by six, मतलब x plus three divided by y plus three करोगे तो आपके पास में फाइव बाई सिक्स की फॉर्म में आपके सामने एक फ्रैक्शन निकल के आ जाएगा। यह आपका सेकंड इक्वेशन है, इसको भी आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सिंपलेस्ट इक्वेशन निकल के आएगी। एक्स और वाई की वैल्यू निकालो with the help of substitution method and उसको आप यहाँ पे पुट करो, आपके पास में फ्रैक्शन निकल के आ जाएगा। दैट्स इट। नेक्स्ट है, बोला है कि फाइव ईयर हेंस, समझते हो फाइव ईयर हेंस का मतलब आज से पांच साल आगे, the age of Jacob will be the three time the age of his son. मतलब एक जैकब नाम का इंसान है और उसका बेटा है, उन दोनों की बात हो रही है। क्या बात हो रही है भाई? उन दोनों की एज की बात हो रही है कि आज से द एज, आज से पांच साल के आगे, मतलब फ्यूचर में, आज से अगर पांच साल आगे चल जाएं, द एज ऑफ जैकब, जो जैकब है उसकी एज थ्री टाइम हो जाएगी उसके बेटे की एज से। फाइव ईयर एगो, पांच साल पास्ट में चले जाते हैं पीछे। Jacob age was the seven time that of the his son, उसके बेटे की एज से सा-, सात गुना थी। What are their present ages, दोनों की प्रेजेंट एज बताओ, जो पूछा है वही आप लेट करते हो, तो कैसे लेट करेंगे? लेट क्या लेट करना है? Present age of Jacob and present age of his son. Present age of Jacob is equal to x year. Similarly, present age of his son is equal to y years. X और वाई ईयर में उन दोनों की एज निकालनी है। आगे यहाँ पे अब ध्यान से सुनना, प्रेजेंट एज है भाई। अब यहाँ पे कंडीशन बोली है फाइव ईयर्स हेंस, मतलब x minus five as well as y minus five. पांच साल पीछे चले जाओ दोनों की एज में, मतलब पास्ट में, सॉरी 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 हेंस मतलब आगे चले जाओ, ठीक है, फ्यूचर में चले जाओ। अब प्रेजेंट एज से आगे चले गए दोनों के पांच पांच साल में। बोला है कि Jack, the age of Jacob will be the three time, मतलब जो जैकब की एज है ना आज से पांच साल आगे फ्यूचर में वो तीन टाइम हो जाएगी। तो इसको इक्वल रखने के लिए मुझे उसके बेटे की एज से तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आपके पास में आएगी एक इक्वेशन, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। दूसरी कंडीशन क्या है, फाइव ईयर एगो, मतलब फाइव ईयर एगो पीछे चले जाओ, तो x minus five Similarly y minus five दोनों जगह जाना पड़ेगा। बोला the age was the seven time that of his son Jacob age was the seven time सात गुना थी जैकब की एज तो इक्वल करने के लिए बेटे की एज से सात से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। This will be your second equation this will be your second equation तो दोनों इक्वेशन आ गई हैं, आपको सॉल्व करके एक्स और वाई निकाल निकाल सकते हो easily with the help of the substitution method समझ में आ गया? इसके बाद हम देखने वाले हैं three point four okay please subscribe अभी नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो लाइक करो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। सब्सक्राइब नहीं किया तो अच्छा कंटेंट नहीं बना पाएँगे हम। प्लीज़ समझा करो।